डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे Fashion cycle के बारे में। Fashion cycle किसे कहते हैं, यह जानने से पहले हमें मालूम होना चाहिए कि फैशन क्या होता है। फैशन शब्द को हम डेली यूज़ करते हैं, जैसे यह फैशन अच्छा है, यह फैशन आजकल चल रहा है आदि। मार्केट में जाकर हम अक्सर शॉपकीपर से कुछ खरीदने के लिए उसे यह कहते हैं कि भैया कुछ फैशन में जो चल रहा है वह दिखाइए। इससे यह मालूम हो जाता है कि आजकल के प्रचलन में जो भी है उसे फैशन कहते हैं। मुख्यतः फैशन को ड्रेस के साथ जोड़ा जाता है। कोई आजकल के चलने वाली ड्रेस आजकल का फैशन कहा जा सकता है। अब बात करते हैं Fashion cycle की। Fashion cycle क्या होती है? Fashion cycle के पांच स्टेजेस होते हैं। सबसे पहले introduction, increase, peak, decline, obsolescence. यदि हम फर्स्ट स्टेज इंट्रोडक्शन की बात करें तो हम इस ग्राफ से समझ सकते हैं कि इंट्रोडक्शन टू ऑब्सोलाइसेंस कैसे एक पूरी साइकिल को कंप्लीट करता है Fashion cycle. इंट्रोडक्शन पीरियड में क्या होता है कि एक कोई डिज़ाइनर अपनी कोई एक ड्रेस बनाता है और उस ड्रेस को किसी सेलिब्रिटी के द्वारा मॉडलिंग कराता है, उसको सोसाइटी में इंट्रोड्यूस कराता है। इस स्टेज में कम क्वांटिटी में ड्रेस बनाई जाती है लेकिन वह अधिक कॉस्टली होती है। सेकंड स्टेज आती है इंक्रीज। इंक्रीज या बढ़ना। अभी तक क्या था कि जो ड्रेस इंट्रोड्यूस की गई थी वो केवल सेलिब्रिटीज़ के पास होती थी, लेकिन अब दूसरे स्टेज में आकर वो कुछ सोसाइटी के अपर क्लासेस पर्सन उसको वियर करने लगते हैं। It means कि अब वो थोड़ा फैशन बढ़ गया है। थर्ड लाइन आती है, जो थर्ड स्टेजेस होती है वो होती है पीक। पीक या सबसे ऊंचाई पर। इस स्टेज में ड्रेस पीक पर होती है। इसका मतलब होता है कि सोसाइटी में पूरी तरह से उस ड्रेस का फैशन है और वो आजकल के पूरे ट्रेंड में है। जैसे हम कह सकते हैं आजकल लेडी पैंट या प्लाजो फैशन में है। नेक्स्ट स्टेज आती है डिक्लाइन। आप देख रहे होंगे कि ये अभी नीचे की ओर आने लगा है। डिक्लाइन मतलब थोड़ा बचना, या अभी वो जो फैशन चल रहा था अब उसकी ये नए स्टेज में वो थोड़ा कम होने लगी है। डिक्लाइन मतलब कि फैशन थोड़ा पुराना होने लगा है और कोई नया फैशन आजकल की मार्केट में आने लगा है। नेक्स्ट है ऑब्सोलाइसेंस। ऑब्सोलाइसेंस या रिजेक्शन। इस स्टेज में पर्टिकुलर जो ड्रेस फैशन में एक पिक पर थी अब उसका अंत हो चुका होता है और मार्केट में भी यह नहीं मिलती। हम इसे सिंपली कह सकते हैं कि out of fashion. Out of fashion जैसे आजकल अनारकली सूट, उसको हम सिंपली एग्जांपल दे सकते हैं कि फैशन आ, से वो आउट ऑफ फैशन हो चुकी है। तो ये कंप्लीट साइकिल बनाती है इंट्रोड्यूस टू ऑब्सोलेसेंस कि इंट्रोडक्शन पीरियड में जितनी कम होती है, ऐसे ही डिक्लाइन पीरियड में भी इतनी ही कम वो ड्रेस चलती है। सबसे ज़्यादा चलने देखते हैं कि पीक में सबसे ज़्यादा होती है। तो ये थी fashion cycle.